कि अज़े वेलकमिंगे सब्विता क्लासेस मैसलफ धिरध मिस्रा तो आज हम बात करेंगे मेटल एंड नॉन मेटल अगर आप लोग पार्ट सेकेंड वीडियो देखना चाहते हैं तो आप अगर हमारे लिंक के डिस्क्रिप्शन में देखेंगे तो आपको वहाँ पर मिल अगरते हैं तो अभी तक problem थी जो है कुछ वीडियो आपको नहीं मिल पा रहे थे कांटीनियूसली तो अफिलाद तो आपको मिलेंगे उसमें कुछ प्राब्लम आ गयी जो है तो इसके लिए आप लोग अटेंशन नहीं लेंगे आपको लगातार आप आपको मिलती रहेंग तो चलिए आज हम बात करते हैं metal और non-metal का basic part तो सबसे पहले हम लोग इसमें यह देखते हैं कि metal और non-metal में किस बात का क्या क्या उसमें difference होता है तो सबसे पहले हम start करते हैं आपका metal सबसे पहले आपका start करेंगे हम metal और इसी के साथ इसमें हम difference देखेंगे तो मेटल एक साइड करते हैं और दूसरे साइड आपका रखते हैं हम नॉन मेटल पहले साइड में आपको मेटल देते हैं दूसरे साइड में आपको देते हैं नॉन मेटल तो हम यहां पर देखेंगे क्या कि मेटल और नॉन मेटल में डिफरेंस किस बात का होता है इसमें क्य अंतर होता है यानि की डिफरेंस की बात करेंगे तो मेटल की बात अगर करूं तो सबसे पहला इसमें अंतर क्या हो सकता है मेटल का सबसे बड़ा सबसे पहली बात यह होती है जो आपके मेटल होते हैं उनके वैलेंस सेल में उनके वैलेंस सेल में हमेशा वन टू थरी सेल हमेशा से इनके वैलान सेसल में 123 एलेक्टरोन परजंट रहता है लेकिन अगर भात करें नॉन मिटल की तो नॉन मिटल में हमेशा से 34 56 और खर्ट एक पर प्रजंट रहते हैं आपके नॉन मिटल में तो यह बात खाली आपके वैलेंस के लिए है यह बात खाले आपकी वैलेंस सेल का मतलब क्या होता है कि ऐसा सिल जो किसी भी एटम के सबसे लाश्ट में पाए जाता जैसे कि आपके मिटल में हम जैसे कहें सोडियम मिटल है पोटैसियम मिटल है तो सोडियम का अगर देखते हम तो होता है 2-8-1 यानि कि इसकर आउटर सेल में एक इलेक्रおल होते हैं तो उसको आप कहएंगे और किसकी प्रॉपल्टिस हो कर रहा है मिटल की प्रापर्टिस हो तो यहां पर आप देख सकते हैं कि metal में हमेशा 1,2,3 electron are present in valence cell और non-metal में 3,4,5,6,7 electron are present in valence cell जैसे आप को हम कहते हैं हमारे पास chlorine है, हमारे पास bromine है, हमारे पास carbon है तो यहां पर यह सब क्या होते हैं आपके non-metal होते हैं कैसे कि chlorine का जो atomic number है वो 17 होता है chlorine का atomic number 17 होता है, अगर इनके configuration की बात करें हम, तो होता है 2,8 और 7 यानि कि इनके valence cell यानि कि last cell में 7 electron पाए गए, कितने electron? 7 electron पाए गए, किसमें? non-metal में लेकिन अगर बात करें metal की, तो उसमें कितने पाए जाते हैं? 1,2,3 हमेशा से हमेशा से कितने पाए जाएंगे, इसमें metal में 1,2,3 और non-metal में 3,4,5,6,7 electron present हो सकते हैं, valence cell में, चली उसके जैसे आपका bromine आ गया, तो bromine का भी इसी प्रकार से होगा, कि इसके outer cell में हमेशा से 7 electron ही present रहेंगे, ठीक, जैसे बात करें carbon की हम, तो carbon में हमेशा से carbon की atomic number होता है 6, इसको अगर configure करेंगे, तो आएगा 2,4 यानि कि पहले cell में आपका 2 होगा, दूसरे cell में आपका 4 होगा, यानि आप देख सकते हैं कि कि किस प्रकार सीन में difference होता है, metal और non-metal में, तो एकदम फिर से आपको repeat करते हैं, उसको पहली property को हम, कि metal के outer cell में हमेशा 1,2,3 electron और प्रजेंट, लेकिन non-metal के outer cell में हमेशा से 3,4,5,6,7 electron और प्रजेंट, वैलेंस से होगा, clear, तो यह आपकी first property हो गई, first इसकी definition हो गई, उसी प्रकार आपका second अगर difference की बात करें हम, तो आपके second difference इस प्रकार से हैं, आप लोग इसको note down करते रहेंगे के बात को, तो इसको चल दीजिए, चलिए, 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 उसके बात करते हैं, second property की, इसकी second property क्या हो सकती है, तो अगर हम second property की बात करें, तो आपका वो आएगा hardness, तो metal क्या होता है, जनरली, metal generally hard होता है, लेकिन non-metal generally hard नहीं होते हैं, अब इसी में कुछ आपके exception भी आएंगे, सारे exception को हम cover करेंगे आपके लिए, चलिए, जैसे आपके बात करें, अगर second property की, तो second में आपका आता है hardness, क्या आता है hardness, तो hardness मतलब क्या होता है, कि कोई भी metal generally hard होता है, hardness इसको आप pressurize न कर सकी, तो hardness मतलब यहाँ पे, कि metal are generally hard, इसका exception क्या हो सकता है, exception, इसका exception आपका है, sodium and potassium, वो कैसे, कि sodium, potassium hard नहीं होते हैं, यह इतना soft होते हैं, कि आप इनको जो है, knife से भी cut कर सकते हैं, इनको आप knife से भी cut कर सकते हैं, यानि कि इसका exception आपका हो गया, sodium और potassium, तो metal hardness हो गया, अब इसकी दूसरी property में hardness को अगर देखें हूं, तो non-metal में, they are very soft, they are very soft, यानि यह कैसे होते हैं, soft nature के होते हैं, हमेशा से, तो इसमें आप लोगे difference देखा, कि यह generally hard होता है, इसमें hardness होती है, metal are generally hard, इसका exception है sodium potassium, उसी प्रकार non-metal hardness की बात करें, non-metal में, तो यह क्या होता है, very soft होता है, यानि कि यह hard नहीं होता है, यह दूसरी property होगे, दूसरा difference हो गया, उसी प्रकार, अब हम तीसरे difference की बात करेंगे, कि तीसरे में क्या हो सकता है, चलिए, आप लोग लिखते चलेंगे एक अच्छे से, note down करेंगे पूरी बात को, ठीक, अब हम तीसरे property की बात अगर करें, कि metal में तीसरी property क्या है, जो non-metal में नहीं है, यानि की difference में क्या है, चलिए, अगर हम तीसरे property की बात करें, तो metal are ductile, metal are ductile, इसके अंदर किसके property है था, ductility, हमेशा से जो है, ये ductile होता है, अब ये ductile क्या होता है आपका, कि ductile में हमेशा से इस बात को आप समझेंगे कि, इसको क्या कर सकते हैं, आप can be converted into thin wire, यानि की converted into thin wire, यानि क्या करेंगे आप, कि इसका आप wire बना सकते हैं, इतना ductile होता है ये, कि इसका आप wire बना सकते हैं, जैसे example में आपको बता दे हम, कि जो आपका gold होता है, यानि कि जो आपका AU होता है, इसकी ductility एतनी ज़्यादा होती है कि एक ग्राम गोल्ड को एक ग्राम गोल्ड को आप 2 km तक थिन वाइर बना सकते हैं तो जंदली क्या होता है कि gold के पास बहुत ज़्यादा ductility होती है actual में होती तो copper के पास भी है होती तो aluminium के पास भी है मतलब होती तो सब के पास है लेकिन जो आपका gold है उसके पास ductility बहुत जादा मतलब very very ductile होता है आपका क्या gold उसी प्रकार अब हम तीसरी property बात करें किसके लिए non metal के लिए तो non metal are generally non ductile generally not ductile non ductile मतलब आप क्या करते हैं कि जब non metal की बात करते हैं तो यह ductile नहीं होते हैं आप इनका thin wire नहीं बना सकते हैं आप इनका क्या कर सकते हैं thin wire नहीं बना सकते हैं जैसे कि आपको हम कहें दें chlorine का thin wire कैसे बनाएंगे आप जब आप उसका thin wire बनाते भी हैं तो हमेशा से अपना स्टेथ चेंज कर लेता है, तो अब इसमें तिसा डिफरेंस जी हो गया, कि metal आपके ductile, ductility nature वाले होते हैं, इनका अपthen wire बना सकते हैं, लेकिन non-metal का अपthen wire नहीं बना सकते हैं, इनमें हमेशा ductility बहुत low रहती है, ठीक उसके बात करेंगे अब हम तीसरी property के कि तीसरे में आपका क्या आएगा सोरी तीसरी ने बलकि चौथी आप लोग इसको नटन करते रहेंगे चली अब हम next आपको बात करेंगे number 4 property की कि आपकी number 4 property क्या होती है चाओती property की बात करें तो आपका वो होगा density, क्या होगा density, तो जो आपके generally metal होते हैं, वो high density वाले होते हैं, लेकिन non-metal क्या होते हैं, उनके density थोड़ा low रहती है, जैसे बात करें हम अपने, number 4 property की, तो इसमें हम बात करेंगे density की, किसकी, density की, तो density क्या होती है, metal की, generally metal के जो density होती है, वो high होती है, क्या होती है, यानि कि हमेशा से इसमें क्या होती है, कि density high होती है, जैसे density high होने का मतलब क्या हुआ, कि इसका weight थोड़ा ज्यादा होगा, इसका weight थोड़ा ज्यादा होगा, हर मामले में सबसे आगे होगा, उसी प्रकार ह हम बात करें आपके non-metal के लिए density को लेकर तो इसमें क्या होता है density को लेकर कि non-metal के जो density होती है वो very low होती है क्या होती है very low होती है जैसे हम बात करें आपके sodium, potassium, rubidium, casasium, frencium जितने भी आपके metal होती है उनकी density high होगी जितने भी आपके non-metal करेक्टर के होंगे उनकी density metal के compression में low होती है चलिए उसकी बाद आपकी number 5 property आती है 5 property में देखेंगे हम malleability को देखेंगे कौन कितना malleable है तो malleable means होता क्या है कि malleable means यह हुआ कि आप metal को क्या कर सकते हैं उसको पीट करके जो है एक seat बना सकते हैं उसको पीट करके आप एक seat बना सकते हैं मतलब कि can be bitten या तो कह सकते हैं कि आप मेटल को पीटेंगे या तो उन पर कुछ work करेंगे तो हमेशा से अपना safe chain करके आप उनसे कुछ भी बना सकते हैं जैसे आप क्या थिन seat के रूप में आप उसको बना देती हैं clear हमेशा से आप उसको एक seat में बना लेंगे जैसे कि मिटल के पास हमेशा जंदली क्या होती है मैलेबिल्टी होती है इसके कुछ exception होते है अब मैलेबल किसके पास है मिटल के पास है मैलेबिल्टी किसके पास है मिटल के पास है यानि जैसे आपका हो गया Aluminium, Aluminium की आप Thin Seed बना सकते हैं, आप लोग देखते हैं कि Aluminium का Thin Seed बनता है, वो क्या होता है, क्योंकि आप उसको पीट करके जो है उसको आप अलग सेपदे देते हैं, इसका कुछ exception भी आप लोग लिख लीजिएगा, exception आपके लिए बहु गया, जिंक हो गया, यह सब क्या हुते हैं, जभ आप इनकी Thin Seed बना एंगे तो यह सब Brake कर जायेंगे, मतल darf beat कर जाएंगे, तो तूट जाएंगे, और गर तो आप इनकी Sit नहीं बना पाएंगे, तो क्या होते हैं यह सब, Malleable नहीं source करते हैं, clear? to Malleable है क्या maximum case में आपक करें आपके नोन मिटल की तो नोन मेर्य इन वह को अगर बातकर नोन कुछ नहीं गौस्ट दिफ्रेंस आता है जैसे जोने संख वाद लिए उसके बात करेंगे हम नोन मेर्य बलुटी के बाद जो रफ करें उन आगे ने हम हम मेंटल के बाद नौन मैंटल की बात आ गई डिफरेंस की बात आ गई wh Gal ipe लोग डेक सकते हैं कि इस प्रकार्स प्रकारिक्स में क्या हो रहा है मेलेबिल्टी की बात नों मेलेबिल्टी की बात आई आप इसको ऐसे बनाए रहेंगे बिलकुल डिफरेंस की बात करेंगे हम एक्जाम में आपके यहीं आएगा कि मिटल और नॉन मिटल में क्या डिफरेंस पाया जाता है चलिए चलिए देखते हैं कितनी प्रोपर्टी ब्रिटलनेस ब्रिटलनेस की प्रॉपरिटी मतलब की इसको आप बिटन कर सकते हैं जब आप कुछ भी करेंगे तो जन्रली क्या हो जाते हैं यह ऑन अपलाई फोर्स अगर आप इस पर फोर्स अगर आप इस पर फोर्स अपलाई करते हैं तो जन्रली क्या कर जाते हैं ब्रेक क की टूड़ जाते हैं लेकिन नॉन मेटल्स के बाद हम करें तो इस पर आप पोर सप्लाई करेंगे तो ब्रेक न करके बलगे कुछ न कुछ बना लेते हैं यानि कि जो इनका ब्रिटलनेस होता है brittleness होता है हमेशा से थोड़ा हो क्या होगा अगर इस पर आप force अप्लाई करते हैं तो जंदली ये break नहीं करेगा यानि इसको आप कहेंगे not break क्या करेगा ये not break यानि जंदली ये break नहीं करने वाले होते हैं तो आपकी इस प्रकार ये brittleness के property हो गई और next आपका आता है इसके बाद रफ करने के बाद आपका metal non metal के बाद छट्मी property हो गई धीरे धीरे property को cover करेंगे हम कि इसमें क्या क्या difference पाया गया next हम बात करेंगे आपकी number 7 property की कि आपकी number 7 property क्या है तो 7 number property की बाद करने से पहले आप इस लाइन को याद रखेंगे कि इस प्रकार सिंगे इसमें difference हम देख रहे हैं metal और non metal को बीच में difference की बाद जो सबसी important आपकी है differences में वो number आपका कौन सा है इस एट नंबर निए सेवन नंबर सेवन नंबर सेवन नंबर में आपका क्या है good conductor of heat and electricity heat or electricity का क्या होता है ये good conductor होता है यानि एगर बात करें हम conductivity की जो है तो conductivity में जंदली ये क्या होते है इसमें good conductor of heat and electricity यानि इसमें क्या होता है heat or electricity को ये conduct करते हैं हमेशा से जैसे आपकी हो गए aluminum हो गया आपका copper हो गया आपका silver हो गया आपका gold हो गया आपका ये सब क्या होते हैं good conductor होते है heat or electricity का मतलब जब भी आप इसमें current का flow कराएंगे तो अच्छे से एक दम flow कर जाएगा एक place से दूसरे place पर लेकिन अगर हम इसी seven property में बात करें तो इसमें ऐसा नहीं होता है इसमें ऐसा नहीं होता है ने किंकी conductivity होती है थोड़ा law मतलब के conductivity of free and non-metal में writyl are very low इह में क्या होता है और इनकी कं़ुद थोड़ा लो होती है इसमें अगर आप उर करंट का फॉर कराते हैं तो बहुत इजली होगा मतलब बहुत rapidly नहीं होगा बहुत क्या होगा वो इजली होगा या को यह कहिए कि बहुत time लगेगा सको कराने में मतलब यह good conductor of hect electricity है और यह City छिक यह होती है आपके Propriety को देख लिए Metal आपका good conductor होता है लेकिन non-metal आपका bad conductor होता है लेकिन इसए किण आपलोग जानते रहिएगा जैसिक्या अपका Graphite होता है क्या Graphite Graphite में current का Flow हो जाता है लेकिन graphite में क्या है ग्रिफाइड मेटल नहीं होता बलकिनों मेटल होता है और हमें जानते हैं एनमे करेंड का फ्लो नहीं होता बलकिन होता भी है शिक चलिए यह कनेक्टिविटी की बात हो गई आपका आएगा नंबर एट प्रॉपायर टी में टिंग एंड बोलिंग पॉइंट लिए इसकत हम देखते हैं अप इनका मेलटिंग और बोलिंग पॉइंट क्या होता है चलिए देखते हैं आप लोग एक बात को नोट करेंगा क्या आने वाली बातें सब जरूर आपको पूछेगा जो है इने में प्रोपरिटी क्या होती है और आपके जिंदली एक्जाम होने वाला भी है पहुत ज़दा टाइम नहीं बचा है तो अच्छे से आप नोट्स को तयार करेंगे एकदम अच्छे से पूरी बात को समझेंगे एक इक डिफरेंस की ब बोईलिंग पॉइंट जन्दली क्या होता है मेटल के लिए इनका मेल्टिंग और बोईलिंग पॉइंट जो होता है मेल्टिंग पॉइंट एंड बोईलिंग पॉइंट आर हाई मेटल का जो मेल्टिंग और बोलिंग पॉइंट होता है जंदली वो आपका क्या होता है हाई होता यानि की ज्यादा होता है हाई क्यों होता है क्योंकि जो इनके मॉलीक्यूल होते हैं आपके मेटल के वह बहुत आपस में पास-पास होते हैं मिसामेसा जुड़े रहते हैं बहुत वो क्या होगा स्ट्रॉंग वो एक बांद होगाका लेकिन गर नॉइट फ зах पूक्त होगा रिषानि वीट होगा यंडिर से में कहते हैं वान्डर वाणडरवल फोर्स की बात आएंगे देखे वह फोर्स वह बहुत क्या होगा वह वीक फोर्स लगेगा चलिए तो आपके melting boiling point क्या हो गई थोड़ा ज्यादा हो गई किसके लिए metal के लिए लेकिन अगर हम बात करें अपने non-metal में तो इसकी क्या होती है melting point and boiling point are are very low क्या होती बहुत वो कम होती है नहीं exception क्या क्या हो सकता है तो इसके exception में आपके आते हैं जैसे आपका melting boiling point में हो गया जैसे आपको कहते हैं mercury होती है उसका melting boiling point वड़ा कम होता है लेकिन इसमें बदाराय ज्यादा है mercury भी आपके metal नहीं होती हम इंटल होती है यह तो आपके number eight property हो गई ठीक इसमें बिव्...? कुछ आपको exception बताते हैं कि क्या इसमें exception हो सकता है तो इसका exception आपका melting boiling point का है वो आपका होता है इस है ह सिलकल हो गया है एसा लेए कि melting boiling point फड़ा ज्यादा होती है हमेशा से जैसे आपके carbon हो गए तो सब क्या होते हैं की melting boiling point ज्यादा होती है लेकिन आपके non metal होते हैं clear तो यह आपके exception हो गए इनकी difference हो गए चलिए ठीक next आप से हम बात करेंगे इनके difference के लेकर की number eight की बाद number nine number प्रफ पे आपका क्या आता है उस बात को हमें हाँ पर देखेंगे कि nine नंबर पे क्या हो ठीक number nine पे क्या है देखते हैं उसको cover करेंगे कि बात गिए रबात को समझना है यह Co修 को छए आपकी नाउन नंबर हो क्या होता है आपका जैसे लश्टर प्रियू होता है लश्टर इसमें भी देखेंगे हम लंबर-9 नंबर में लश्टर को अमाइब एक प्रकार कैंगे नहीं चमक ब्रायट्नेस शाइनिंग टिप जैसे तारा समकता है जैसे आपका स्टार्ट मतता है उसी तरह से मेटल क्या कहेगा जन्दली या लश्टर आर लश्टर मतलब साइन मतलब साइन यानि की समकने वाली बात ठीक लेकिन जो आपके नॉन मेटल होते हैं आर नॉट लश्टर नॉट लश्टर ठीक एक सब्सक्राइब करेंगे इसमें क्या क्या सब्सक्राइब हो सकते हैं किस प्रकार से इसमें लश्टर है किस प्रकार से इसमें लश्टर नहीं है तो अगर लश्टर लश्टर की बात आएगी लश्टर मतलब क्या होगा चमक होती ह जैसे आपको हम कहें इसके exception में कि इसका exception क्या क्या हो सकता है ऐसे आपका iodine है जैसे आपका आयोडीन के इलाबा जैसे क्या होसकता है आपका graphite है क्या है ग्रिफाइट है diamond है सब क्या होते हैं जंदलीन में चमक तो होती है लेकिन क्या होते हैं यह मेटल नहीं होते बलकि यह नौन मेटल होते हैं ठीक उसी प्रकार समझेंगे हम पने मेटल को तो इनमें क्या होती है लश्टर की प्रॉपरिटी पाई जाती है नहीं यह हमेशा से क्या होते हैं चमकते हैं बहुत से बहुत पहले साइंटिस्ट हैं लोग थे वह एही रिसर्च करके पता किया उन्हें मिटल और नौनमटल में डीफ्रेंस रही पता लगाया कि जो चीज चमकेंगे वह हमारी मिटल होगी और घो नहीं नहीं हमकेगे वह हमारी क्या होगी बन मिटल होगी ठिक जह से आप लश्टर के बाद आपका आता है मेल्टिं बॉलिंग पॉइंट होगा स्योम रस की बाद करने फ़ला सहम आगा सुनुरश है सुनरस इसके सउनरस की प्रेटी है कि इसमें भी देखेंगे तो जो आपके मेटल होते हैं जनली क्या होता है उन सुन्रस प्रोपिल्टी पाए जाते है क्या होता जनलल इसमें सुन्रस प्रोपरिटी पाए जाजा सुन्रस मतलब एक सोनरस not be sonorous मतलब इनके अंदर sonorous की property थोड़ा लूज पाई जाती है थोड़ा गो कम पाई जाती है यानि इनको आप अगर टकरान कुलाईश कराते हैं तो उनमें से क्या होगी थोड़ा सा कम आवाज आती है यानि कि बहुत मतलब सुलोवा जाती है ठीक लेकिन अगर जैसे आ आपका हो गया college की बेल जो होती है हमेशा से उनकी sound जो होती होती है क्योंकि यहां पर sonorous property की बात कर रहे हैं सुनरस मतलब जिसमें sound create करेगा ठीक चलिए तो आपके यह क्या हो गई metal और non metal की properties हो गया इनमें difference हो गया ठीक आपका यह first video था आपका second video बना हुआ है जिसमें कवर कर देते हैं आपके लिए चलिए इसको आप रफ करें हैं आप लोग इसको नोट डाउन कर लिए ठीक चलिए अब मैं आपको इसमें थ्वड़ा सही बात कवर कराऊंगा कि metal की जो है chemical property क्या होती है यह तो आपके सारी सारी कौन से property हो गई physical property सब सारी property आपकी physical property थी पहले हमें जानना परेगा किacidic क्या होता है और basic क्या होता है और basic क्या होता है ठीक, तो मैं बात करूंगा इसकी chemical properties की कि इसकी बात करूंगा chemical momries है जोग पार्परोपर्टीज है सबसे पहले हम बात करें मेडमेंगा disc Metal की ठीक तो जो मिटल हमारा होता है जब वो किसी oxygen से reaction करता है जैसे आपका sodium है अगर यह रेक्ट करेगा oxygen से तो क्या बनाएगा जंदली यह यह ने टूओ यह नहीं कुछ हैसा बनेगा ठिक होते हैं जो आपके मेटल होते हैं जो आपके मेटल होते हैं यह जो है अब नेचर में कैसे पाएजाते हैं एसडिक नेचर के होते हैं किस नेचर के होते हैं एसडिक नहीं बलकि बेसिक नेचर के होते हैं क्या होते हैं यह बेसिक नेचर के होते हैं लेकिन जो आपके नॉन मेटल है नॉन मेटल जैसे मैं बात करूं कार्बन की तो आपका कार्बन अगर ऑक्सिएन से मिलता है तो बनात सबसे बड़ी प्रौपरी इसमें यही है के मिकल में कुछ आपके मेटल होते हैं वो जन्दली जो इनका आक्साइड मनता है वह बेसिक नेचर का होता है लेकिन जो आपके non metal होते हैं जो उनका oxide बनेगा वो हमेशा acidic nature का होता है clear तो आपकी यहां पे सारे concept clear हो जाने चाहिए आपका part first video clear हो गया second भी clear हो गया यानि आपका non metal और metal आपका clear हो गया ठीक उसके बाद अगर आप लोग इसका part first video देखना चाहते हैं तो आपको बता दिया second अगर देखना चाहते हैं तो आप इसके link description में देखेंगे तो आपको वीडियो मिल जाएंगी चलिए अगर आप लोग अभी तक हमारे चनल पर नए हैं तो आप हमारे चनल को subscribe जरूर करिएगा और हमें comment में लिक के जरूर बताएगा कि आपको यहां पर कुछ question है कुछ problem आपको आ गई है चलिए ठीक thank you हुआ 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 है